इस लेक्चर में हम देखेंगे कि किस तरीके से चीज़ों को म्यूट किया जाता है, म्यूटेट किया जाता है, not mute, sorry for that, change किया जाता है। बेसिकली mutable या म्यूटेट किया जाना या mutation लेके आना या किसी चीज़ को चेंज करना। स्क्रीन में आपके सामने दिखाता हूँ, बहुत आसान है mutation किस तरीके से चीज़ों की की जाती है। मैं आपको ईजी लैंग्वेज के अंदर इंशाल्लाह समझाने की कोशिश करूँगा and then it will be easier. मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ। Here we have the mutable elements in Python. यहाँ पे एक गिरगिट है, बार बार रंग चेंज कर रहा है। ये एनोलॉजी को आपने अपने पास सेव रखना है कि हम एक आइटम को चेंज कर रहे हैं, पूरा डेटा गिरगिट का गिरगिट का गिरगिट ही रहा है, सिर्फ उसका रंग चेंज हो रहा है। ठीक है, वो कहते हैं ना गिरगिट की तरह रंग बदल रहा है, तो डेटा भी गिरगिट की तरह रंग बदल सकता है if you want to do that. और रंग बदलने की मिसाल मैं इस वजह से रख रहा हूँ ताकि आपको याद रहे कि mutation का मतलब है कि बड़ी चीज़ वही रहे, कुछ चेंज आ जाए, कुछ चेंज। समझ आई बात की? पूरे का पूरा डेटा नहीं बदल देना आपने, कुछ चेंज आए कहीं पे किसी एक आधे एलिमेंट में आप चेंज कर दें, ये बात याद रखनी है। अक्सर औकात लोग क्या करते हैं, बड़े के बड़े डेटा सेट को चेंज करके कहते हैं mutation है ये। ऐसा नहीं होता। You have to change only few elements from that thing. Okay जी, बहुत आसान है। Simply since lists are mutable you can change elements using indexing. देखिए ना, जिस जिस चीज़ को चेंज करना है आप वहाँ से बुलाएंगे तो उसकी जगह पे किसी को रखेंगे ना, पोजीशन नहीं पता तो क्या चेंज करना है। समझ आ रही बात की? अब अगर आपके घर में क्लॉक लगा हुआ है, उसका सेल चेंज करना है, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए क्लॉक कहाँ लगा है, कि बाहरों सेल ले आके एंड सिटना है तो जादू वांगू चेंज हो जाएगा। No, it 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 doesn't happen like that. You have to find the position कहाँ पे है, पहला निकालेंगे, दूसरा रखेंगे वहाँ पे। Change means to replace something, so you need to know the index first. Index की समझ आ गई, इंडेक्स के बाद आप उसको चेंज करेंगे कैसे, ये मैं अभी आपको दिखाता हूँ। सिंपल है, कलर के अंदर ये सारी वैल्यूज़ हैं, हम उसका इंडेक्स लेंगे और उसको चेंज कर देंगे किसी और कलर के अंदर। और ये इंतहाई ज़रूरी चीज़ है डेटा मैनिपुलेशन के अंदर, डेटा को चेंज करने के अंदर, डेटा को रिप्लेस करने के अंदर, मिसिंग वैल्यू कैलकुलेशन और मिसिंग वैल्यू को इंप्यूट करने के अंदर, and even though renaming your data उसके अंदर भी। सो this mutation या mutable elements are important. I think it's a, I would say most important element in data exploratory analysis या exploratory data analysis as well. अब मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ and then it will be easier for you to understand. And this is the last point we are discussing today, so खुश हो जाएं आप लोग। अच्छा जी, यहाँ पे अगर आप चेक करें वेरिएबल के अंदर मैं जाके लिखता हूँ ज़ीरो सिक्स और इसको बोलता हूँ mutable elements dot I P Y N B. यहाँ पे कर्नल साहब सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं जी हम mutable elements. यहाँ पे मैं कोई एक लिस्ट बना लेता हूँ, लिस्ट इज इक्वल टू, यहाँ पे मैं रख देता हूँ जनाब, मैं नेम्स की लिस्ट बनाता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ अम्मार, खुद ब खुद आ गए। ये एक अच्छी चीज़ है।
ओके, तो यहाँ मेरे पास लिस्ट आ गई है डिफरेंट नेम्स की। ऑफ कोर्स मैं इसको रन करता हूँ, मेरे पास गलती होनी है मुझे पता है, because I have to convert that into code, then I have to run this. ये मेरे पास आ गई है, अगली को भी कोड के अंदर कन्वर्ट करूँगा। नाउ आई कैन चेंज कि मेरे पास ये, ये वाला नाम है, ये डुप्लीकेटेड है, दो दफ़ा आ रहा है। So I can see 0 1 2 3, third index मैंने चेंज करना है, ठीक है। And what I am going to do is list के अंदर तीसरा इंडेक्स मैंने चेंज करना है, किस चीज़ के साथ, वो आपने चीज़ आगे लिख देनी है, ठीक है। अब अगर आप गौर करें यहाँ पे अम्मार की बजाय अगर मैं हमाद करूँ, जस्ट इमेजिन, तो क्या होगा, यहाँ पे लिस्ट के अंदर चेंज आ जाएगी, ठीक है। और ये लिस्ट का जो वेरिएबल है, ये जो वेरिएबल यहाँ पे हमारे पास है, इसी के अंदर चेंज आएगी डायरेक्टली, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमने उसके एक एलिमेंट के अंदर चेंज लेके आए हैं। मैं इसको रन करता हूँ, ये मेरे पास चेंज आ गई, and you can view that change here in variable as well, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि इसको मैं प्रिंट करूं तो of course you can write print list and here you go, ठीक है जी। हमाद के अंदर चेंज हो गया ये, समझ आ गई बात की। अभी एक और काम करते हैं, टुपल इज इक्वल टू, ये वही चीज़ मैंने बनाई है, लेट्स सी कि टुपल के अंदर चेंज हो सकती है कि नहीं। टुपल 3 पे इसको हमाद के अंदर चेंज करके देखते हैं, क्या लगता है आपको, होगा चेंज या नहीं? आप लोग क्या कहते हैं, चेंज होगा? मैं इसको यहीं पे प्रिंट भी करता हूँ, प्रिंट टुपल, लेट्स सी क्या हुआ जी, एरर। और अगर आप अब एरर को ढूँढने बैठ जाएं तो भाई मैं कुछ नहीं कर सकता, आपने पिछले लेक्चर्स मिस कर दिए हैं। Tuple is actually immutable, it can not be changed and this is the proof. अब मैं यहां पे लिखूंगा रिजॉल्व दिस एरर। क्यों? होना क्या है कि जो आने वाले लोग हैं जिन्होंने मिस किया होगा ना, वो फंस जाएंगे यहाँ पे। तो इस तरह के काफ़ी ट्रैप्स मैं लगाता रहूँगा आने वाले दिनों के अंदर भी, ताकि आपको समझ आ जाए। सही है? तो ये वही लोग समझ पाएंगे who will understand the lecture completely, otherwise it would be a problem. यहाँ तक आपको समझ आ गई जनाबे वाला। ये था जी हमारा आज का लेक्चर। आई एम होपफुल कि आपको समझ आ गई। थोड़ा सा टाइम ऊपर हो गया बट आई कैन अंडरस्टैंड आप लोगों ने काफ़ी कुछ सीखा है। So this was all about, um, sequences, mutable sequences, elements, किस तरीके से इंडेक्सिंग करते हैं, and this is one of the important topics मैंने आपको पहले भी बताया था। होपफुली अब आप आने वाले लेक्चर्स को और भी अच्छे से समझ पाएंगे।